स्वागत है, आज हम बना रहे हैं कुर्कुरी बेंडी, कुर्कुरी बेंडी बनाने के लिए हमने लिया है, ये 250 ग्राम बेंडी लिया है, जिसे हमने अच्छे से वाश करके कपड़े से ड्राय करके लिया है, ये 3 टेबल स्पून हमने बेसल लिया है, 1 टेबल स्पून हमने र नमक हमें स्वादन उसर लगेगा, जो मैंने एक टीस्पून लिया है, हाफ टीस्पून हमने हल्दी पाउडर ली है, वन फोट टीस्पून जीरा पाउडर है, वन फोल टीस्पून अजवेन है, और हाफ टीस्पून अमचुरे, तो आइए कुरकूरी बेंडी बनाना शुरू करते हैं, आई ये फ्रेंड्स, अभी मैं आपको बेंडी को कैसे काटना है, किस तरह से हमें उसे काटना है, वो दिखाती हूँ, ये देखिए, बेंडी ली, जिसका मैंने आगे का और पीछे का पोर्शन निकल दिया, और ये इस तरह से मैंने स्पून को पकड़ा है, और अग हलके से मैं इसे इसे निकालूंगी, ये देखिए, ये पूरा निकल चुका है, अगर समझे थोड़ा सा रह जाता है, तो आप वापिस से इसे इसे निकाल सकते हो, इस तरह से हमें पूरा निकालना है, इसका भी निकाल के दिखाते हूँ, एकदम सिंपल ट्रिक है, चमज ज प्रेस करके निकलना है, ये देखिए, फूरा निकल जाता है, ये देखिए, मैं और एक दो दिखाते हूँ आपको, ये देखिए, ये देखिए, फ्रेंड्स, ये मैंने इस तरह से पकड़ा है, इसे यहाँ पर रखना है, और धीरे से आगे करना है, इस तरह से हम सब भी ब कि अंदर के जो बीज है वो निकाल लेते हैं यह देखिए यह देखिए फ्रेंड्स यह हमने सभी बेंडियों का बीज निकाल लिया है पूरा निकल जाना चाहिए अभी हम इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट करेंगे मैं दिखाते हूं आपको यह देखिए यह इससे पकड़ के पीसे कर लेंगे यह देखिए फ्रेंड इस तरह से हमने यह भिंडी को बारी कट करके लिया है अभी हम सभी मसाले इसमें एड करेंगे यह मैंने रेड चिली पाउडर डाला है आम चुर पाउडर हल्दी पाउडर अजवेन और जीरा बाउडर सभी मसाले को मैं अच्छे से कोड कर लेती हूँ बिंडी को यह देखिए फ्रेंग्स मैं बाद में हाथ से मिक्स करूँगे इसको पहले मैं अभी बाकी की चीजे इसमें मिक्स कर लेती हूँ मसाले को में हमने अच्छे से कोड करके लिया है अभी एक ठीज स्पून मैं राइस दालती हूँ हो अर दो टेबल स्पून मैं, 10 तेबल स्पून मैं बैसन डाला है अभी मैं एक हाथ से कोड कर लेती हूँ हूँ अब हम इसमें नमक आड़ करेंगे, नमक आप स्वादानुसर लीजिए, जो मैंने 1.5 टी स्पून लिया है, यह दिके फ्रेंट, यह हमारा ओईल गरम हो चुका है, हमने बेंडी में 1 टी स्पून पानी डाला है, और इसे अच्छे से मिक्स करके लिया है, ताकि जो मसाला हमने बनाया है, यह अच्छे से कोट हो जाए, ग्यास का फ्लेम हमने हाई रखा है, देड़ दो मिनिट के लिए हम हाई पर इसे प्राइ करेंगे, और फिर थोड़ा सा ग्यास का फ्लेम कम कर लेंगे, ताकि भिंडी कुर्कुरी बने, यह दिके फ्रेंट, हमार प्रेंडी बन चुकी है, हम इसे निकाल लेते हैं, और इस तरह से हमने पूरी सभी बेंडी ट्राइ करके लेगे, यह देखिए फ्रेंड्स, यह हमारी बेंडी बहुत अच्छी बनी है, तो आप इसे जरूर ट्राइ कीजिए, और अगर मेरी यह देसे पर आपको पसन आती ह तो प्रीज इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, थैंक यू